दोसो क्रिकेट का बेस कहे जाने वाला टेस्क्रिकेट क्रिकेट फॉर्माट का सबसे अनोख और बहतरी इन फॉर्माट है इस फॉर्माट में 5 दिन खिलाडी अपने खेल को निखारने के लिए बहुत ही पसीना बहाते हैं 144 साल पुराने इस format ने लगभख देड़ शताबदी में कई सारी यात्राइं तही की हैं जिसमें कई बड़े स्कोर बने हैं कई टूटे भी हैं दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे अभी तक की इतिहास में बने टॉप 10 टेस्ट स्कोर्स के बारे में जहां बले बाजो ने अपने बेहतरीन खेल के दम पर सबको धोर डाला तो शुलिए भाई शुरू करते हैं ये आज की वीडियो आप से रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज वीडियो को एंट तक देखेगा चैनल पर वेली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करकर बाल आइकन सरूप प्रेस की चेका नमबर चैन विस्ट इंडीज 751 वर्सर सिंग्लेंड 2004 दोस्तों आज के जमाने में टीट्वेंडी के बेस्टीम माने जाने वाली करिबिया टीम एक जमाने में टेस्ट की भी काफी अची टीमों में से एक मानी जाती थी इस टीम में ब्राइन लारा, जैरेन कंगा, राम नरेश सरवन, शिवना रायन, चैन्दरपॉल जोसे महान टेस्ट प्लेयर्स हुआ करते थे इस टीम में विस्वोर्ट के साथ साथ सेयं का कॉंबिनेशन हुआ करता था इसलिए इस कॉंबिनेशन की वजह से इस बहतरीन टीम के नाम टेस्ट क्रिकट का दसवां सबसे बड़ा स्कोर तरच है 200 करेबेट टीम ने साल 2004 में इंगलिश टीम के खिलाफ पांच विक्टिक होकर 751 रन बनाये थे इस मैच में ब्राइन लारा के वले से वो नाबाद 400 रन निकले थे जो आज भी एक रिकॉर्ड है करेबेट टीम ने स्मैच में ये टार्गिट गेल के 79 लारा के 400 और रिडली चैकप्स के 107 और राम नरेश सरवन के 90 रनों के योगदान से बनाया था इस मैच का नतीज़ा ड्रॉ रहा था दो से एक जमाना ऐसा था जब श्री लंका टीम दुनिया की सबसे ची टीमों में शुमार हुआ करती थी इस टीम के पास पोटेंशल फुल खिलाडियों की एक लंबी फेहरिस्त हुआ करती थी इस टीम की बैटिंग और बोलिंग लाइनप को देखकर बड़ी सी बड़ी टीमों के भई पसी ने चूट चाते थे ऐसी ही महान टीम के नाम आया टेस्ट क्रिकेट का नौवा सबसे बड़ा स्कोर साल 2006 में साउथ अफरिका एक खिले जा रहे एक टेस्ट मैच के दौरान ये स्कोर आया था इस मैच में पहले बलेबाजी करते हुए साउथ अफरिकी टीम सिर्फ 179 रन ही बना पाई लेकिन पहली पारी में बलेबाजी करने ऊतरी शिलंकन टीम के इरादे उस मैच में कुछ अलगी थे इस टीम ने दोनों पक के दोस्तों महिला जै वर्दने और कुमार सुंगा कारा की पार्टनर्शिप की बदावलत 756 रन ठोक डाले इस मैच में कुमार सुंगाखारा ने 287 रन बनाए तो है जय वर्धने ने 374 रन बनाए थे इस मैच को श्रीलंका ने एक पारी और 153 रनों से अपने नाम किया था नमबर 8 ऑस्ट्रिलिया 758 वर्सिस विस्टेंडीज 1955 दोस्तों टेस्ट क्रिकेट का आठवा सबसे बड़ा स्कोर जिसके नाम तर्च है वो टीम टेस्ट क्रिकेट के पहली दो टीमों में से एक है पहला टेस्ट इंगलेंड और ऑस्ट्रिलिया के बीच खेला गया था भले इंगलेंड को क्रिकिट के जनक कहा जाता है दोस्तों लेकिन आस्ट्रिलिया टीम ने हमेशा ही इस खेल में अपना दब-दबा बना के रखा आज हम जिस स्कोर के बात कर रहे हैं वो आया था साल 1955 में मैश था आस्ट्रिलिया और विस्टंडीस के बीच में विस्टंडीस की पहली पारी 357 रनों पर सिमट कई थी दूसरी पारी मब बले बाउसी करने उतरी आस्ट्रिलिया टीम ने चार शतक और एक दोरी शतक की बदालत इस टीम को एक तरफा कर दिया आस्ट्रिलिया की तरफ से कॉलें मैक्टोनल्ट ने 127 रन बनाए नील हर्वे ने 204 रन बनाए केत मिलर ने 109 रन बनाए रॉन अर्शर ने 128 रन बनाए और रिची ने भी 121 रन की पारी खेली इन ही खिलाडियों की बदालत आस्ट्रिलिया ये स्कोर बनाने में सफल हुआ था दोसे मैच आस्ट्रिलिया ने एक पारी और 82 रनों से जीता था नमर सेवन इंडिया 759 वर्सिस इंग्लेंड 2016 दोस्तो हमारी प्यारी टीम इंडिया भी इस लिस्ट में शमार है टीम इंडिया ने टेस्ट क्रिकेट का इस साथवास सबसे बड़ा स्कोर अपने नाम किया टीम इंडिया ने ये कारणामा साल 2016 में इंग्लेंड के खिलाफ किया था चिन्नाई में खेले जा रहे इस टेस्ट मैच में पहले बलेबाजी करते हुए इंग्लिश टीम ने 477 रन बनाए थे इसके जवाब में बलेबाजी करने उतरी भारती टीम के युवा ओपनर केयल राहूल और पार्थे पटेल ने टीम इंडिया की महिशा तभी जाहिर करती जब भारत का पहला विकेट 151 रन पे गिरा था लेकिन करुन लायर और केर राहूल के पार्टनर्शिप ने इंग्लिश खिलाडियों को खून के आश रूला दिया इस मैच में केर राहूल ने शानदार 199 रन और करुन लायर ने शानदार 303 रनों की नाबाद पारी खेली थी इन दोनों की मदद से भारते टीम ने 769 रनों के विराट स्कोर को खड़ा किया था भारते टीम ने ये मैच एक पारी और 75 रनों से अपने नाम किया दोस्तो विश्व का चटवा सबसे बड़ा स्कोर भी शिलंकन टीम के नाम है शिलंकन टीम ने साल 2009 में भारती टीम के खिलाब एहमदाबाद में ये स्कोर बनाया था इस मैच में पहली पारी में बलेबाजी करते हुए भारती टीम ने राहुल द्रविट के 117 रन और महेंदरी सिंग धोनी के 110 रनों की बदालत 426 रन पनाये थे जिसके जवाब में बलेबाजी करने उतरी शिलंकन टीम ने भारती टीम के गेंदबाजों का धाका खोल दिया था शिलंकन टीम के तिलक रतने दिल्शान के 112 रन, महिला जयावर्धने के 275 रन और प्रिसन्ना जयावर्धन के 154 रनों की बदालत 760 रनों का स्कोर खड़ा कर दिया था लेकिन इस मैच के दूसी पारी में भारती टीम ने गौतम गंभीर और सुचिन के शत्कों की बदालत इस मैच को सक उशर ड्रॉ करवा दिया वरना हार बिलकुल तैथ ही इस मैच में दोस्तों से पहले के हम सभी आगे बढ़े मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजे साथी बल आइकन प्रेस कर लीजे जिससे आपसे हमारी कोई भी वीडियो मिस ना हो आए बढ़ते हैं नमबर फाइव पे पाकिस्तान सेवन सिक्टी फाइव वर्सिस श्रीलंका ट्यूथाउजन नाइन 200 पाकिस्तानी टीम भी टेस्किन विराद टॉप 10 स्कोरों में नमबर पाँच की शोभा बढ़ा रही है पाकिस्तान टीम ने साल 2009 में शिलंकन टीम के खिलाफ ये कारनामा किया था इस मैच में पहले बलेबाजी करते हुए शिलंकन टीम ने अपना जलवा दिखाया महिला जय वर्धने और थिलं समर्वीरा के दोरेशदकों से बनी इस पार्टनर्शिप के बदालत 644 रनों पर पारी टिकलेर करती कई जिसकी जवाब में बलेबाजी करने उतरी पाकिस्तान टीम भी पीछे नहीं रही पाकिस्तानी बलेबाजों ने शिलंकन गेनबाजों की जम कर थुनाई करते हुए 755 रन बना ढाले पाकिस्तान की तरफ से सबसे ज़्यादा रन यूनुस खान ने बनाये थे 303 रन और कामरान अकमल ने 158 रनों की नाबाद पारी खेली थी ये मैच शिलंक का दूसी पारी में ड्रॉ करवाने में सफल रही थी दोस्तो करिबियाई टीम बीसी शिताबदी की सबसे महान टीमों में से एक है जिसके नाम टेस्क क्रिकेट का चौथा सबसे बड़ा स्कोर है केरिबियाई टीम ने ये स्कोर साल 1969 में पाकिस्तान टीम के खिलाफ बनाया था इस मैच में पहले बलेबाजी करते हुए पाकिस्तान टीम ने पहली पारी में 328 रन बनाये थे जिसके जवाब में बलेबाजी करने उत्री केरिबियाई टीम ने पाकिस्तानी गिंदबाजों की जम के थुनाई की इस टीम ने कॉन्राड हंट के 260 और एविटेन वीक्स के 365 रनों की बदालत तीन विकेट खोकर 790 रनों का विशाल स्कोर खड़ा किया जिसके जवाब में दूसरी पारी में पाकिस्तानी टीम मात्रे 288 रन ही बना पाई और ये मैच विस्टेन्डीज ने एक पारी और 114 रन सुच चीत लिया नमबर 3.ioned's 849 vs. West Indies 1930 200 क्रिकेट के बीते जमाने में England, West Indies और ऑस्टेलिया के टीमें विश्च की सबसे महान टीमें हुआ करती थी जिन के नाम हर बड़े रिकॉर्ड हुआ करते थे ऐसे एक रिकॉर्ड तर्च है एंसी टीम के नाम इंग्लिश टीम ने साल 1930 में विस इंडीस के खिलाव दुनिया का आज तक का तीसरा सबसे बड़ा स्कोर बनाया था किंग्स्टेन में खेले गए इस मुकाबले में इंग्लिश टीम ने पहले बले बाजी करते हुए दस विकेट खोकर 849 रन बनाये थे इस मैच में इंग्लिश टीम की तरफ से एंडी ने 325 रन और लेस इम्स ने 140 रनों का योगदान थिया दोस्तों जैसे कि मैंने आखो बदाया इंग्लिश टीम उन 3 टीमों में से एक थी जो 1-16 क्रिकेट जगत पर राज किया करती थी उनके रिकॉर्ड इस राज की कहानी भी बया करते हैं इसी इंग्लिश टीम के बलेबाजों के बले से साल 1934 में आया हमारी लिस्ट का और विश टेस्ट क्रिकेट का दूसरा सबसे बड़ा स्कोर इंग्लिश टीम ने ओवल के मैदान पर खेले गए इस मुकाबले में 903 रनों का विराट स्कोर बनाया था इस मैच में इंग्लिश बलेबाज लिउनार्ड हटन ने 300-400 रन और मौरिस लेलैंड ने 187 रनों की बहतरी इन पारियां खेली थी इंग्लिश टीम ने ये मैच रिकॉर्ड एक पारी और 589 रनों से जीता था ये जीत आज भी टेस्ट क्रिकेट की सबसे बड़े अंतर से दर्च की गई चीतों में से एक है दोसको एक जमाने की दुनिया की सबसे खदनाक टेस्टीम शीलंका के बलेबाजों के बले से आया टेस्ट क्रिकेट के तिहास का सबसे बड़ा स्कोर साल 1997 में भारत की शीलंका दौरे पर आया था टेस्ट क्रिकेट का सबसे बड़ा स्कोर टीम शीलंका ने कोलंबो में 952 रन बना कर सबसे बड़ा स्कोर बनाया था इस मैच में शीलंका की ओर सुस्ट चैसूरिया ने 340 रन रोशन महानामा ने 225 रन और अर्विन डिसलवा ने 126 रनों का योगदान दिया था हाला कि भार के टीम इस मैच को ट्रॉक करने में सफल रही थी तो दोस्तो ये थी हमारी एक और इंट्रिस्टिंग वीडियो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप कोछी लगी होगी प्लीज वीडियो को लाइक करें शेर करें ऐसी और बहतरीन वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करगा बैल आइकन प्रिस करें जिससे आपसे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन बिलकुल भी मिस ना हो हम मिलेंगे आप से एक लिए वीडियो में तिल देन बाबाई टेकिया मेरी चान